तो जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया कि आप कैसे फेसबुक एड्स की टिप्स को बनाकर, फेसबुक एड्स की टिप्स को जो मैंने आपको दी हैं उसको बनाकर उसको यूज करके आप अच्छे से अच्छे फेसबुक एड्स के लिए प्रॉफिट और अच्छे से अच्छे रिजल्ट जनरेट कर सकते हैं और कैसे आप अपना इफेक्टिव एड चला सकते हैं। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फेसबुक एड पर, फेसबुक पर कैसे अपने कॉम्पिटिटर को फाइंड कर सकते हैं। ये कॉम्पिटिटर को फाइंड करना इसलिए क्यों जरूरी है ये मैं पहले आपको बताना चाहूंगा। अब आप फॉर एग्जांपल अपनी कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं या फिर कोई सर्विस सेल कर रहे हैं फेसबुक पर, आपके अकेले तो नहीं है जो आप अपनी कोई भी चीज़ फेसबुक पर सेल कर रहे हैं। Let's say for example आप कोई शूज़ सेल कर रहे हैं फेसबुक पर, तो आप अकेले तो नहीं हैं जो शूज़ सेल कर रहे होंगे फेसबुक पर, आपकी कोई कॉम्पिटिटर भी होगा, कोई और दूसरा इंसान भी होगा जो आपके तरीके के फेसबुक पर चीज़ें सेल कर रहा होगा, फेसबुक पर प्रोडक्ट या सर्विस सेल कर रहा होगा। तो उसको हम देखेंगे कैसे, उसको हम जानेंगे कैसे कि वो कैसे क्या चीज़ यूज़ करके अपने अच्छे से अच्छे रिजल्ट जनरेट कर रहा है, प्रॉफिट जनरेट कर रहा है, और उसकी तरीके के हम आइडिया, सेम आइडिया लेकर, जी हाँ, उसकी कॉम्पिटिटर को देखकर, सेम चीज़ें देखकर हम उसकी तरीके के आइडिया ले सकते हैं क्या क्या चीज़ें हमें करनी है और क्या क्या चीज़ें हम करके उससे अच्छा ऐड बनाकर हम लोगों को दिखा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी तरफ बुलाकर अट्रैक्ट कर कर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट और सेल्स जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ, कॉम्पिटिटर को फाइंड करने के बहुत से फायदे हैं। सबसे पहला फायदा यह है कि आपको पता चल जाता है कि जो मेरा सामने वाला कॉम्पिटिटर है वो क्या चीज़ें यूज़ कर रहा है जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट और रिजल्ट जनरेट कर रहा है, ताकि हम अपनी जो एड चलाएंगे, हम जो नेक्स्ट एड चलाएंगे उसके लिए हम क्या करना चाहेंगे, हम ये करेंगे कि जो हमारा कॉम्पिटिटर चीज़ें यूज़ कर रहा है उसको हम और बेहतर तौर पर, उसको हम और इम्प्रूव करके अपनी एड पर लगाएं और अपनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट कर पाएँ, ताकि हम जो अपनी ऑडियंस को दिखाएं वो उससे ज़्यादा हो, वो उससे ज़्यादा अच्छा हो, कॉम्पिटिटर से ज़्यादा अच्छा हो और ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट्स और जनरेट करके दे। जी हाँ, कॉम्पिटिटर को फाइंड करने का बस ये फायदा है कि आप ये जान जाते हैं कि मैं जो अपनी प्रोडक्ट या सर्विस सेल कर रहा हूँ फेसबुक पर, उसको मैं और बेहतर तरीके से कैसे कर सकता हूँ। जी हाँ, अगर आपको कॉम्पिटिटर के बारे में नहीं पता होगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट जनरेट नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि आपका कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है और क्या कैसे कर रहा है, क्या कर रहा है और क्या चीज़ें अपनी वो ट्रिक इस्तेमाल कर रहा है बेचने के लिए जो आप बेच रहे हो। इसलिए आप कॉम्पिटिटर को फाइंड करो, उसकी चीज़ें देखो और उससे आइडिया लो कि आप उसको और बेहतर तरीके से कैसे प्रेजेंट कर सकते हो अपनी ऑडियंस को और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट और रिजल्ट जनरेट कर सकते हो। तो चलिए वो मैं आपको दो टिप्स शेयर करता हूँ कि आप कॉम्पिटिटर को कैसे फाइंड कर सकते हैं फेसबुक पर और कैसे कर सकते हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स और प्रॉफिट जनरेट कर पाएं। तो दो तरीके हैं हमारे कॉम्पिटिटर को फाइंड करने के। सबसे पहले आता है Facebook ads library. Facebook ads library में आप अपने कॉम्पिटिटर को फाइंड कर सकते हैं और कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है वो आप जान सकते हैं, वो क्या क्या ट्रिक्स या टिप्स अप्लाई कर रहा है अपने एड्स को बेहतर बनाने के लिए वो आप जान सकते हैं, ताकि आप उससे और बेहतर करके आप अपने एड्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखा सकते हैं और ट्रैक कर सकते हैं। जी हाँ, ये हम प्रैक्टिकली भी देखेंगे अभी। उसके बाद आता है दूसरी Facebook(Profile):. अब आप फेसबुक पर जाएंगे, फेसबुक पर होम पेज पर जाएंगे, वहां पर आपको कोई भी ऐड दिखेगा, वहां पर आप why I am seeing this ad पर क्लिक करके आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ये दोनों कैसे करते हैं, फेसबुक एड्स लाइब्रेरी में कैसे होता है और ये Facebook(Profile) का ये क्या चीज़ें हैं, ये दोनों स्टेप मैं आपको चलिए प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो चलिए हम फेसबुक के डैशबोर्ड पर चलते हैं। पहले मैं आपको फेसबुक एड्स लाइब्रेरी के बारे में बताऊंगा, उसके लिए आपको सबसे पहले गूगल पर जाना पड़ेगा। तो चलिए हम गूगल पर चलते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर मैं गूगल पर आ चुका हूँ। गूगल पर आपने सिर्फ इतना सर्च करना है फेसबुक एड्स लाइब्रेरी। जैसे ही आप फेसबुक एड्स लाइब्रेरी गूगल पर सर्च कर लेंगे तो सबसे पहला जो लिंक आएगा एड्स लाइब्रेरी का फेसबुक का, इसको आपने क्लिक करना है और उसको न्यू टैब में खोल लेना है। जब आप उस लिंक को खोलेंगे तो आपके पास ये पैलेट आ जाएगा, ये टैब आ जाएगा आपकी स्क्रीन पर। अब आपने क्या करना है, अब यहाँ पर आप अपने कॉम्पिटिटर को फाइंड कर सकते हैं। Let's say for example आप पाकिस्तान में किसी कॉम्पिटिटर को दिखना चाहते हैं, आपका एड जो है पाकिस्तान में दिख रहा है, तो जो इंसान पाकिस्तान में एड चला रहा है आप उसको फाइंड कर सकते हैं। अब आपने फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान यहाँ सेलेक्ट किया, यहाँ पर एड कैटेगरी में आपने जाकर ऑल एड्स करना है। ऑल एड्स पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर जो भी सर्च करते हैं आप, फॉर एग्जाम्पल आप एक कोर्स बेच रहे हैं वर्चुअल असिस्टेंट का। अब आप ये जानना चाहते हैं कि कोई भी इंसान कोई दूसरा इंसान वर्चुअल असिस्टेंट कोर्स बेच रहा होगा, बिल्कुल बेच रहा होगा। तो आपने क्या करना है, आपने अपने कॉम्पिटिटर को फाइंड करना है जो वर्चुअल असिस्टेंट के कोर्स बेच रहा है। अब आपने यहाँ पर सिर्फ ये लिखना है वर्चुअल असिस्टेंट। तो आपने क्या करना है, अब वर्चुअल असिस्टेंट आपने जैसे ही लिखा, यहाँ पर सारे एड्स वगैरह आ जाएंगे। जो भी एड्स फेसबुक पर अभी एक्टिव हैं और अभी लाइव चल रहे हैं जो वर्चुअल असिस्टेंट से रिलेटेड हैं, वो सारे कोर्स आ जाएंगे। जी हाँ, एक एक कोर्स आ जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि आपके कॉम्पिटिटर वगैरह क्या क्या चीज तरीके यूज कर रहे हैं और क्या क्या अप्लाई कर रहे हैं। अब आप देख सकते हैं एक ये आ रहा है वर्चुअल असिस्टेंट का कोर्स है, यहाँ पर एक एड बना हुआ है, तस्वीर बनी हुई है, यहाँ पर लिंक वगैरह दिया हुआ है, एक एक चीज दी हुई है, ताकि आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसे जो मेरे कॉम्पिटिटर यूज कर रहे हैं, क्या तरीका है और क्या ट्रिक्स वगैरह और क्या स्टेप्स वगैरह यूज कर रहे हैं, ताकि आप वो बेहतर से बेहतर करके अपने एड्स में लगाएं। जी हाँ, आप देख सकते हैं एक एड मेरा यहाँ चल रहा है, ये मार्केटोनिया कोई किसी पर एड चल रहा है, अभी एक्टिव है। फेसबुक इसमें क्या होता है, फेसबुक एड्स लाइब्रेरी में वो आपको ऐड दिखाता है जो अभी एक्टिव है। अब आप देख सकते हैं एक एक्टिव ये है जिसमें सिर्फ नंबर दिया हुआ है उन्होंने वर्चुअल असिस्टेंट का, इसमें पूरी सब चीज़ें हुई हुई हैं, एक एक चीज़। इसमें भी आप देख सकते हैं एक पूरा एड इमेज बनी हुई है और उसमें सब चीज़ें वर्चुअल असिस्टेंट के बारे में बताई है। इसमें ये भी बताया हुआ है कि एडमिशन क्लोज होने वाले हैं 2 दिन के अंदर। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे एड्स वगैरह हैं। देखें, अब आप देख सकते हैं सारे जो एड पाकिस्तान में चल रहे हैं, मैंने इसको पाकिस्तान सेलेक्ट किया हुआ है। अगर मैं इसमें चाहूँ तो इसमें क्लिक करके मैं दूसरे कंट्रीज वगैरह भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, बहुत सारी चीज़ें सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं चाहता हूँ जिस जिस कंट्री में मैं दिखाना चाहता हूँ उसके मुताबिक करवा सकता हूँ यहाँ पर। अब मैं पाकिस्तान में फॉर एग्जांपल अपना ऐड दिखाना चाहता हूँ तो मैं पाकिस्तान में सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपने इंडिया सेलेक्ट करना है तो आप इंडिया में जाकर सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपने करना है, जिस ऐड को आप चलाना चाहते हैं, जिस शहर में चलाना चाहते हैं, जिस कंट्री में चलाना चाहते हैं, उसी के हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद जो जो उस कंट्री में चल रहे होंगे ऐड वो आपके सामने आ जाएंगे। आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐड वगैरह चल रहे हैं, इमोजी वगैरह भी यूज हुए हैं, काफ़ी बोल्ड वगैरह भी हुई चीज़ें, काफ़ी चीज़ें यूज हुई हैं। आप अंदाज़ा ला सकते हैं बहुत चीज़ें।
आप यहाँ से अपने कॉम्पिटिटर को देख सकते हैं, बहुत अच्छी तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं और बहुत बेहतर तौर पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पिक्चर है, बस एक ने यहाँ पर वीडियो भी डाली हुई है, तो आप वीडियो भी डाल सकते हैं। जी हाँ, वीडियो से भी काफ़ी इंगेजमेंट वगैरह आती है, बहुत सारी इंगेजमेंट वगैरह आती हैं, तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं जो वर्चुअल असिस्टेंट की चीज़ें हैं। अब यहाँ पर हर इंसान यहाँ पर अपना वर्चुअल असिस्टेंट का कोर्स बेच रहा है, अमेजॉन से रिलेटेड, ईबे से रिलेटेड और वॉलमार्ट से रिलेटेड वगैरह जो भी वर्चुअल असिस्टेंट के लोग होते हैं वो कोर्सेज वगैरह बेच रहे हैं। यहाँ पर आप भी इनको देखकर, इनके ऐड को देखकर, इनकी कॉपीराइटिंग वगैरह को देखकर, इनके कॉल टू एक्शन को देखकर, हेडलाइंस वगैरह को देखकर, इनकी सब चीज़ों को देखकर आप इनसे बेहतर कैसे कर सकते हैं। बस अपने दिमाग में ये रखिएगा, ये सोचिएगा कि आप इनसे बेहतर कैसे देख सकते हैं, आप इनसे बेहतर कैसे बना सकते हैं, ताकि आप ऑडियंस को जो आप टारगेट करने वाले हैं ऑडियंस को, आप उनको बेहतर से बेहतर दिखा सकें। बहुत सारे एड्स वगैरह हैं यहाँ पर, ये बिल्कुल फ्री ऑफ वेबसाइट है। फेसबुक खुद आपको रिकमेंड करता है कि आप अपने वेबसाइट को, अपने प्लेटफॉर्म को दिखाएं, अपने कॉम्पिटिटर को देखें, ताकि आप उनसे बेहतर से बेहतर कर सकें। अब आप देख सकते हैं want to earn 1K to 2.5K on daily basis from social media, Shahryar Khan का किसी का है ये, social media assistant, virtual assistant है। इसी तरह आप भी दिखा सकते हैं, ताकि आपको मैं सिर्फ ये दिखाना चाहूंगा कि कैसे आप अट्रैक्टिव से अट्रैक्टिव चीजें दिखा सकते हैं। यहाँ नंबर दिया हुआ है, कॉल टू एक्शन, आप देख सकते हैं ये कैसे आपने हुआ हुआ है। अब आप इसको सोचें कि आप इसको मैं बेहतर कैसे कर सकता हूँ, इसको सोचें एड इमेज को ये बेहतर कैसे कर सकता हूँ मैं, ताकि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज कर सकूँ। ये मैं सिर्फ आपको ये तरीका बता रहा हूँ कि लोग कैसे अपने स्किल्स वगैरह, अपने कोर्सेज वगैरह बेच रहे हैं फेसबुक पर। जी हाँ, आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। अमेजॉन वर्चुअल असिस्टेंट, काफ़ी तरीके की चीज़ बना सकते हैं, लोगों ने काफ़ी चीज़ें की हुई हैं। जब आप इसको खुद एक्सप्लोर करेंगे तो आप खुद देखेंगे। अब मेरी फॉर एग्जाम्पल मैंने ये सर्च किया वर्चुअल असिस्टेंट, अब मैं फॉर एग्जाम्पल कुछ और करते लेता हूँ, कुछ और करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल ग्राफिक्स डिजाइनिंग करता हूँ। अब आप देख सकते हैं ग्राफिक डिजाइनिंग के एड रिलेटेड जो भी चीज़ है, ये कीवर्ड जहां जहां एड में यूज हुआ है वो एड मुझे खोल कर दे देगा। अब आप देख सकते हैं काफ़ी वीडियोस भी हैं, पिक्चर वगैरह भी हैं, एक एक चीज़ बनी हुई है एड वगैरह। मींस फेसबुक एड्स लाइब्रेरी का मकसद सिर्फ यही है, जो भी चीज़ आप प्रोडक्ट सेल करते हैं या फिर कोई सर्विस सेल करते हैं, आपको यहाँ पर आपका कॉम्पिटिटर मिल जाएगा। अब आपने कॉम्पिटिटर को मिल गया, आपको कॉम्पिटिटर को आप देखें कि वो क्या तरीके यूज़ कर रहा है, क्या स्टेप्स यूज़ कर रहा है, क्या ट्रिक्स यूज़ कर रहा है, ताकि आप उसको बेहतर से बेहतर करके अपने एड्स में लगाएं। और जब आप अपने एड्स में लगाएंगे तो जो आपकी टारगेटेड ऑडियंस होगी वो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा आएगी, क्योंकि आपका कॉम्पिटिटर बहुत अच्छे तरीके यूज़ करता है, बहुत तरीके यूज़ करता है, और आपको पता होना चाहिए कि आपके कॉम्पिटिटर कौन से तरीके और क्या तरीके यूज़ कर रहा है, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा एड्स वगैरह जनरेट कर पाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं।
एक एक चीज़ दिखा रहे हैं यहाँ पे आपका कॉम्पिटिटर कौन है, फ्रीलांसिंग से रिलेटेड, ग्राफिक डिज़ाइन से रिलेटेड जो जो चीज़ें हैं वो सब चीज़ें यहाँ पर बताई हुई हैं, एड्स वगैरह। तो ये बेसिकली आपका पहला मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने कॉम्पिटिटर को फेसबुक एड्स लाइब्रेरी से भी फाइंड कर सकते हैं। दूसरा तरीका हमारे पास आता था Facebook(Profile) का और Facebook (Page) का और फेसबुक होम का, कि हम कैसे वहां से कॉम्पिटिटर को फाइंड कर सकते हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं मैं फेसबुक के पैनल पर आ चुका हूँ। फेसबुक के पैनल पर आने के बाद मैं देखता हूँ कि यहाँ पर कौन सा ऐड चल रहा है। अब कोई भी ऐड चल रहा हो तो वहां से मैं आपको दिखाता हूँ कि आप अपने कॉम्पिटिटर को कैसे फाइंड कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं ये मेरे पास एक ऐड शो हो रहा है अलीबाबा का, जिसमें स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है। स्पॉन्सर्ड जिसमें भी लिखा होगा उसका मतलब ऐड चल रहा होगा, यहाँ पर आपका ऐड दिख रहा है। अब ये ऐड मुझे क्यों दिख रहा है? फॉर एग्जाम्पल ये आपका कॉम्पिटिटर है, ये ऐड आपको क्यों शो हो रहा है, फेसबुक ये आपको बता देगा। जो 3 डॉट हैं इस पर क्लिक करना है आपने। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने जाना है why am I seeing this ad, means ये ऐड मुझे क्यों दिख रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये आपका कॉम्पिटिटर है और ये आपको जानना है कि ये ऐड मुझे क्यों दिख रहा है, क्या क्या टारगेट किया है मेरे जो कॉम्पिटिटर है उसने, क्या क्या लोगों को और किन किन लोगों को टारगेट वगैरह किया है, एक एक चीज़ यहाँ से पता चल जाएगी आपको। जी हाँ, तो अब देखें सबसे पहली चीज़ सिमिलैरिटी टू their customer. अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी चीज़ें आपको अवेलेबल हैं, एक एक चीज़ यहाँ पर आपको दिखा देगा कि क्यों अवेलेबल है, क्यों मुझे सेलेक्ट किया है यहाँ पर। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर इंटरेक्टेड विद प्रोडक्ट्स। मैं इसकी जो है अट्रैक्टेड हुआ हूँ प्रोडक्ट से, तो इसलिए ये मुझे दिखा रहा है। एक एक वेबसाइट से मैं इसकी वेबसाइट पर गया हूँ इसलिए मुझे यहाँ पर दिखा रहा है ये एक एक चीज़। और मैं फॉर एग्जांपल मेरी फेसबुक पर क्या हुआ है, यहाँ पर वेबसाइट जो है एज वगैरह क्या है डली हुई है, तो उसके हिसाब से जो उसने एज सेलेक्ट की हुई है मैं उस एज की ग्रुप में आता हूँ, तो इसलिए वजह से मुझे ऐड दिखा रहा है। यहाँ पर उसने एक एक चीज़ बता दी कि कैसे मैं मेरा कॉम्पिटिटर यहाँ पर मुझे टारगेट कर रहा है। तो इसी तरह आप अपने कॉम्पिटिटर को भी टारगेट कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा ये एग्जाम्पल मुझे फेसबुक खुद दिखा रहा है कि मेरे कॉम्पिटिटर ने मुझे कैसे टारगेट किया है, कैसे मुझे ये ऐड दिख रहा है। जी हाँ, इसी तरह आपको मैं इसके तरीके का एक और ऐड दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कोई दूसरा ऐड है, उसमें कस्टमर ने जो ऐड दिखा रहा है, जो मेरा कॉम्पिटिटर है उसने क्या क्या चीज़ें की हैं जिसकी वजह से वो मुझे ऐड शो हो रहा है। तो चलिए दूसरा ऐड दिखाता हूँ आपको मैं। तो आप देखें जरा, ये एक बुक का ऐड है, ये बेसिकली मुझे क्यों शो हो रहा है, कॉम्पिटिटर ने क्या सिलेक्ट किया है, टारगेट क्या किया है, ये मुझे पता कैसे चलेगा। अब फॉर एग्जांपल यही मेरा कॉम्पिटिटर है, यही मैं प्रोडक्ट वगैरह मैं अपने फेसबुक पर दिखाता हूँ। ये मेरा फॉर एग्जांपल ये मेरा कॉम्पिटिटर है, तो मैं क्या करूंगा, इस 3 डॉट पर जाऊंगा। 3 डॉट पर जाने के बाद why am I seeing this ad, इस पर क्लिक करूंगा कि ये एड मुझे क्यों दिख रहा है, मेरे कॉम्पिटिटर ने क्या किया है ऐसा जो मुझे दिख रहा है। अब फॉर एग्जाम्पल इसने खुद बता दिया, फेसबुक ने मुझे बता दिया कि कॉम्पिटिटर ने क्या सिलेक्ट किया है। कॉम्पिटिटर ने यह सिलेक्ट किया है कि एज जो हो, जो भी मेरा ये ऐड देखे 18 से 60 के दरमियान होनी चाहिए। तो अब आपका फॉर एग्जांपल यही प्रोडक्ट है, तो आपने भी क्या करना है, 18 से 60 के दरमियान लोगों को टारगेट करना है। और आपकी लोकेशन, फॉर एग्जांपल उसने लोकेशन की है पाकिस्तान, अगर आप पाकिस्तान में दिखाना चाहते हैं तो आप पाकिस्तान में दिखाएं, वरना आपकी जो भी लोकेशन है उसी हिसाब से आप दिखा सकते हैं। जी हाँ, तो अगर आप ये हाइड करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये आप हाइड करना चाहते हैं, ये आपका एड अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा, तो आप हाइड भी कर सकते हैं यहाँ से। इसी तरह आप why I am I seeing this ad से जाकर आप इजीली देख सकते हैं कि मेरे कॉम्पिटिटर ने क्या चीज़ें सेलेक्ट की हैं, क्यों ये मुझे ऐड दिख रहा है, मेरा टारगेट वो उसने जो टारगेटेड ऑडियंस रखी है वो क्यों रखी है, क्या चीज़ें रखी हैं। तो इसी तरह आप टारगेटेड ऑडियंस को देख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव, इससे भी बेहतर अट्रैक्टिव एड बना सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको दो तरीके से बताया कि आप अपने कॉम्पिटिटर को कैसे फाइंड कर सकते हैं और कैसे आइडेंटिफाई वगैरह कर सकते हैं, जिसमें पहला पॉइंट था फेसबुक एड्स लाइब्रेरी का था और दूसरा पॉइंट था Facebook(Profile) में फेसबुक पेज पर जाकर, फेसबुक होम पर जाकर आपने क्या करना है, why am I seeing this ad, ये करके आपने ये चेक करना है, आप कॉम्पिटिटर को फाइंड कर सकते हैं, जिसका मैंने आपको प्रैक्टिकली चीज़ें भी दिखाई, प्रैक्टिकली करके भी दिखाया कि ये दो पॉइंट कैसे प्रैक्टिकली अप्लाई होते हैं। तो आपने क्या करना है, जब भी आपने कॉम्पिटिटर को फाइंड करना है, आपने अपने कॉम्पिटिटर को फाइंड वगैरह करना है, तो आपने क्या करना है, आपने ये दो तरीके अप्लाई करने हैं। जी हाँ, इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं आपको कुछ समरी देना चाहूंगा जो मैंने लेक्चर 10 से 18 तक की है, वो आपके लिए मैंने एक वर्कशीट के फॉर्म में किया है ताकि आपको ये पता चले कि आपने प्रैक्टिकली क्या क्या चीज़ें अप्लाई करनी है। पहला वर्कशीट का पहला पॉइंट, आपने कॉपीराइटिंग करनी है, जो मैंने लेक्चर 10 में मेरे ख्याल से मैंने बताया था आपको। तो आपने अपने प्रोडक्ट या सर्विस की आपने कॉपीराइटिंग करनी है आपने फेसबुक एड के लिए। दूसरा पॉइंट क्या करना है, आपने सक्सेस स्टेप्स और सक्सेस टिप्स जो मैंने आपको फेसबुक एड्स के लिए बताए थे वो आपने याद रखने हैं। जी हाँ, ताकि आप याद रखेंगे, ताकि आप अच्छे से अच्छे फेसबुक एड्स ला सकेंगे। तीसरी चीज, आपने अपना फेसबुक एड क्रिएट करना है, फिर चाहे आपकी कोई भी प्रोडक्ट हो या फिर कोई सर्विस हो, याद रखना है इसके मुताबिक करना है। आपने क्या करना है, प्रोडक्ट और सर्विस के मुताबिक आपने अपना एड जनरेट करना है और क्रिएट करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने कॉम्पिटिटर को भी देखना है कि जो आपका कॉम्पिटिटर है जो सेम प्रोडक्ट या सर्विस आपसे रिलेटेड फेसबुक पर बेच रहा है, उसको भी पता होना चाहिए आपको कि वो क्या तरीके, क्या टिप्स या क्या स्टेप्स वगैरह अप्लाई कर रहा है, ताकि आप उसको बेहतर से बेहतर तौर पर आप उसको अपने ऑडियंस को दिखा सकें। जी हाँ, और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे प्रॉफिट और रिजल्ट जनरेट कर सकें। जी हाँ, नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह मैं और फेसबुक एड्स के बारे में बताऊंगा कि आपने क्या क्या चीज़ें और अप्लाई करनी है। अभी और बहुत सी चीज़ें रहती हैं फेसबुक एड्स से रिलेटेड, मैं आपको एडवांस तक लेके जाऊंगा। मैं इंशाल्लाह शुरू से आखिर तक एक ही चीज़ सिखाऊंगा फेसबुक एड्स के बारे में कि आप अच्छे से अच्छे प्रॉफिट्स और रिजल्ट जनरेट कर पाएँ और वो क्या क्या चीज़ें हैं, वो क्या क्या चीज़ें हैं जो एक अच्छा फेसबुक मार्केटर बनने के लिए अप्लाई की जाती हैं और यूज़ की जाती हैं। जी हाँ, उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो आप लाइक कर सकते हैं मेरे चैनल को, सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। मैं मिलता हूं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।